पहले वर्लडेकप दो हाजर अनिस के बारे में जूकि इस वीडियो मापको बताने वाले हैं वर्लेकप दो हाजर अनिस के उन्सावी टीमों के सुला खिलाड़ों के पुरे फानल रिपोस्त के बारे में जो की ये सॉला ही खिलाड़ी पहले वर्लick अप दो हादर निसके स्क्वाइट में सामिलते है लेकिन अचानक अपने टीम से बाहर हो गए है दो कि इनमें से कुछ ऐसे खिलाडी हैं जो कि इनजिरी निकी चोड़िल के Pot dho और इन काीजिकल से बाहर होएं वहीं कुछ ऐसे भी खिलाडी है। जगह पर रिप्लेशमेंट के तौर पर सभी टオने अपनी अपने टीम में नए खिलाडी को सामीद कर लिया है। तो गाइस पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में शुरू थे लेकर लास्ट तक पूरी वीडियो देखते रहें दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो की स्पॉंधर किया है नोश्टरा प्रो एप ने जो की कमाल का एप है पावरट बाई पेटियम आप सभी लोग बड़े यासाने से पैसे कमा सकते हैं कुछ इस्थे के सेंपल कुछन की जब आप देखकर जैसर की कॉंटी टीम जतेगी है मैच कौन से टीम हारेगी है मैच और कौन से टीम कतना ज्यादा रहनी स्कॉर करेगी तो भी स्ट्थे को डाउनलोड करिए जो की लिंक के में मौजूदubenमे मीं जाएंगे अब दोस्तों बिनादिरी के वेचे लिए बात करेते हैं वर्ल्ड कप दो हादर निस्ट के उन सारे 16 खिलाड़ों के फानल रिपोर्ट के बारे में अगर हम बात के सबसे पहले उन खिलाड़ों के बारे में जो पहले वर्ल्ड कप दो हादर निस्ट के लिए अपने अपने ट लेकिन इंजिरिक की वजह से चोटल होने की वजह से इने अपने टीम से बाहर कर द्याता अगे Frid 85 लेकिन वर्लड़ उड़ेकप जाए नीस की लिए अपने गयने तीम में वर्लड़काइए Trich लेकिन ये वर्ल डेकप से पहले फिट नहीं हो पाए थे जो कि इनके इंजिरी के चलते हैं इन्हें टीम से बाहर कर दिया था सौथ अफरीका ए टीम से और इनकी जगा पर टीम में किरिस मोरिस को सामिल किया था जो किरिस मोरिस से एक बहतरी आल्स रूंडर माने जाते हैं अब अगर हम बात कें तीसरे खिलाड़े के बारे में तो नमबर तीन पर नाम आता है एलिक्स हेल्स का जिहां जो कि पहले ये इंगलेंड की टीम का हिस्सा थे जो कि ड्रक्स लेने के वज़ए से इन्हें अचानक अपने टीम से बाहर कर दिया था इंगलेंड के रिकेट बो वर्लिकाप दो हादर निस से स्टाट होने से जस्ट पहले और इनके जगह पर टीम में जब अदस तेज़ गेरबाज जो फरा आर्थर को सामिल किया गया था अब अगर हम बात के नमबर पांस की तो नमबर पांस पर नाम आता है जो कि ये पहले इंगलेंड की टीम का हिस्स लेकिन इनके हालिया फॉर्म काफी खराब थे जिसके चलती पीसीबी ने अपने टीम से बाहर कर दिया था और इनके जगह पर टीम में मुहमद आमिर को सामिल कर लिया गया था जो कि मुहमद आमिर एक जब अदस तेज़ गेरबाज माने जाते हैं बड़े मैच की जो कि एक जब अदस तेज़ गेरबाज माने जाते हैं अगर बात की जाए आठवे खिलाड़ी के बारे में तो नुमबर आठ पर नाम आता है आबिदाली का जो कि इनका पहले से टीम से बाहर होना तैय था और इनकी जगह पर टीम में आसी फैली को सामल कर लिया गया था ए टीम के टीम ने और इनकी जगह पर दूसरे खिलाड़ी को टीम में सामिल कर लिया गया था वर्डेकप के लिए अब दोस्तों अगर हम बात करें उन और आठ बड़े खिलाड़ों के बारे में जो फिलहाल वर्डेकप दो आदर निस्ट का हिंसा है अपने टीम की तरफ से ल लेकिन ये अब फिट हो चुके हैं जो कि बेसेशाई ने एनाउंसर कर दिया है अब अगर हम बात के दूसरे खिलाड़ी के बारे में तो नमबर दो पर नाम आता है टॉम बलेथम का जो कि न्यूजिलेंड के एक जबड़ेस विकेट कीपर बलेबाज है लेकिन ये भी वार मैच से बाहर हो गए ते लेकिन जब तीस में से स्टार्ट होगा वर्लेकप दो आदर निस्ट के मैन मैचेज तो वहां के लिए वो अबेलेबल रहेंगे वहां से वो खेलेंगे न्यूजिलेंड टीम की तरब से अब दोस्तों अगर हम बात के तीसरे खिलाड़ी के बारे मे के दिया है कि यह दोने ही खिलाड़ी की चोट जाड़ा गंबीर नहीं है ऐसे में यह वर्ल्ड कप दो आदर निस्ट के जब मैंन मैचे से स्टार्ट होंगे तो पहले मैच में इंगलेबल रहेंगे अब अगर हम बात कीने पास्टेवे खिलाड़ी के बारे में तो नमबर पांच पर नाम आता है योन मारगन जो कि इंगलेड के जब अदर से कप्तान और बैट्समेन जो कि यह भी पूरी तरह से इंजड हैं काफी जारा गंबीर नहीं के चोट है ऐसे में यह वर्ल्ड कप दो आदर निस्ट के मैंन मैचे से स्टार्ट हो जाएंगे तीस मैई से त लेकिन इंगलेड के रिकेट बोर्ड ने बता दिया है कि इनके चोट जारा गंबीर नहीं है ऐसे में यह भी अवेलेबल जहेंगे जब वर्ल्ड कप दो आदर निस्ट के मैंन मैचे स्टार्ट होंगे अगर बात किजा नमबर साथ की तो नमबर साथ पर नाम आता है इंगल जो कि इन्हें भी चोट लग गई थी प्रेटियस मैच में लेकिन अब यह भी फिट हो चुके हैं तो गाइस फिलहाल इस वीडियों बस दने अगर आपको मारी वीडियो च्छी लिए तो लाइक करें सेर करें कमेंट बॉक्स में अपनी विजारा पने राए जरूर दें वह सारे के न्यू सबसे पहले